दोस्तों, एक रुपये एच मिंट मार्क coin के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है। इस वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखिए। एक रुपये एच मिंट मार्क coin के बारे में इस वीडियो में आपको बहुत अच्छा जानकारी मिल जाएगा। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे 50 पैसे के बारे में जिसे दो अलग-अलग मिंट से इशू किया गया था और उसमें से एक मिंट का coin आज की डेट में रेयर कैटेगरी में आता है और दूसरे मिंट का coin आज की डेट में कॉमन कैटेगरी में आता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दूसरे मिंट का जो coin है वो कॉमन कैटेगरी में क्यों आता है और रेयर कैटेगरी के जो coin है उस coin का प्राइस आज की डेट में क्या है, फ्यूचर में उस coin का प्राइस कितना आगे बढ़ सकता है, इसके ही बारे में पूरा डिटेल में आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिए। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. और मेरा रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर आप नए हैं, मेरा वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कीजिए, क्योंकि कॉइन्स और note से रिलेटेड ऐसा ही वीडियो, ऐसा ही content, genuine video, genuine content मैं आपके लिए अपलोड करता रहता हूं और आगे भी अपलोड करता रहूँगा। तो दोस्तों, आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आम चलन में जारी इस 50 पैसे का थीम था National integration और आप देख सकते हैं रिवर्स साइड में अगर मैं थोड़ा सा जूम करता हूं तो एकदम सेंटर में आप देख सकते हैं हमारे भारत देश के मानचित्र, एकदम ऊपर है हिंदी में राष्ट्रीय एकता और नीचे है इंग्लिश में National integration और एकदम नीचे है इस coin का मिंट ईयर 1982 और 1982 के नीचे आप देख सकते हैं कोई भी मिंट मार्क नहीं है, क्योंकि दोस्तों मेरे हाथ में ये जो coin है ये है कलकत्ता मिंट का coin और आप जानते हैं कलकत्ता मिंट के coin में कोई भी मिंट मार्क नहीं होता है। अगर ये बॉम्बे मिंट का coin होता तो यहाँ पर एक डायमंड मिंट मार्क होता। और इस coin को दो अलग-अलग मिंट से इशू किया गया था, जैसा मैंने कहा बॉम्बे और कलकत्ता। ओवर साइड का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, अशोका लायन कैपिटल एकदम नीचे है, बिग साइज में 5 और 0 50 लिखा गया है। भारत हिंदी में, इंडिया इंग्लिश में, पैसे हिंदी में और पैसे इंग्लिश में। और दोस्तों अगर बॉम्बे मिंट का coin मैं दिखाता हूं आपको, बॉम्बे मिंट का coin आप दोस्तों देख सकते हैं एकदम ऊपर हिंदी में राष्ट्रीय एकता, डिज़ाइन सेम डिज़ाइन है, डिज़ाइन में कोई भी चेंजेस नहीं है। दोनों coin का बॉम्बे और कलकत्ता दोनों ही coin का डिज़ाइन सेम है। National integration इंग्लिश में 1982 मिंट मार्क के नीचे आप देख सकते हैं एक डायमंड मिंट मार्क जो है बॉम्बे मिंट का मिंट मार्क। और ओवर साइड का भी जो डिज़ाइन है वो भी सेम डिज़ाइन है, Ashoka lion capital 50 big size में, भारत हिंदी में, इंडिया इंग्लिश में, पैसे हिंदी में और पैसे इंग्लिश में। तो दोस्तों आइए अब coin बुक से देख लेते हैं कैलकाटा मिंट और बॉम्बे मिंट में से कौन सा मिंट का coin आज की डेट में रेयर कैटेगरी में आता है, कौन सा मिंट का coin का प्राइस क्या है, और मैं आपको बताऊंगा इन दोनों कॉइनों में से, बॉम्बे और कैलकाटा दोनों कॉइनों में से कौन सा मिंट का coin, कौन सा मिंट का फ्यूचर वैल्यू आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों मैंने लिया है coin बुक और coin बुक में एकदम ऊपर आप देख सकते हैं National integration 1982 इशू ईयर है इस coin का 1982, जैसे कि आपने देखा। और coin बुक में आप देख सकते हैं रिवर्स साइड और ओवर साइड दोनों साइड का फोटो coin बुक में दिया गया है। मेटल है कॉपर निकेल, वेट है 5 ग्राम, साइज है, डायमीटर है इस coin का 24 mm और शेप है सर्कुलर, आप देख सकते हैं। और मिंट देखिए बॉम्बे और कैलकाटा, ये दोनों ही मिंट से इस coin को इशू किया गया था और जनरल सर्कुलेशन में इशू किया गया था। रेयरिटी की अगर बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं बॉम्बे मिंट का coin आज की डेट में कॉमन कैटेगरी में आता है और कैलकाटा मिंट का coin आज की डेट में रेयर कैटेगरी में आता है। प्राइस में बहुत फ़र्क है, प्राइस में बहुत डिफरेंस है बॉम्बे मिंट और कैलकाटा मिंट का coin. इसीलिए ये coin जब आपके हाथों में आए, जब आपके अगर आपको मिले तो ज़रूर इस coin का मिंट मार्क एक बार चेक कर लेना। बॉम्बे मिंट का coin आप प्राइस देख सकते हैं और कैलकाटा मिंट का जो प्राइस है ये भी आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों फाइन कंडीशन में बुक में दिया गया है five hundred rupees, very fine condition में कैलकाटा मिंट का की बात मैं कर रहा हूँ, फाइन कंडीशन में बुक में दिया गया है five hundred rupees, very fine condition में six hundred rupees, extra fine condition में one thousand rupees, UNC condition में वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। लेकिन दोस्तों आज की डेट में कैलकाटा मिंट का जो प्राइस है उस प्राइस में कुछ चेंजेस आया है। आज की डेट में बॉम्बे मिंट का जो प्राइस आप बुक में देख रहे हैं, प्राइस सेम प्राइस ही चल रहा है आज की डेट में। लेकिन कैलकाटा मिंट का coin अगर आपके पास है तो प्राइस थोड़ा कम है आज की डेट में। बुक में जो वैल्यू दिया गया है उससे भी थोड़ा कम मार्केट वैल्यू में कैलकाटा मिंट का coin का प्राइस चल रहा है। तो फाइन कंडीशन में कैलकाटा मिंट का coin आज की डेट में आपको मिल सकता है हंड्रेड रुपीज़ से टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड रुपीज़ के बीच में, सॉरी वेरी फाइन कंडीशन में टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड रुपीज़ के बीच में, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपको इस coin का प्राइस मिल सकता है आज की डेट में फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच में। और यूएनसी कंडीशन में इस coin का प्राइस आपको मिल सकता है वन थाउजेंड से वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में। इस coin का प्राइस पहले एक साल दो साल पहले भी थोड़ा ऊपर था, ज़्यादा था, लेकिन जब कोरोना का टाइम आया उस टाइम से इस coin का प्राइस और भी बहुत सारे coin हैं जिसका प्राइस थोड़ा नीचे आया है।
तो जैसा कि इस, इस coin का करंट मार्केट वैल्यू मैंने आपको बताया। हमेशा दोस्तों ऐसा नहीं होता कि coin का प्राइस ऊपर ही जाएगा, कभी-कभी होता क्या है, ये एक डायनामिक मार्केट है, कभी-कभी होता क्या है coin का प्राइस नीचे भी आता है, लेकिन नीचे आता है, ये है old coin है, जैसे 1982 ये पुराना इशू है, तो ऐसा नहीं है कि इस coin का प्राइस बहुत ही नीचे आएगा। जैसा कि कल के वीडियो आपने देखा है सात सौ रुपये से सीधा बीस रुपये में नहीं, ऐसा नहीं होगा, थोड़ा प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। तो दोस्तों इस coin को आप कलेक्ट कर सकते हैं, कोई बात नहीं, इस coin का फ्यूचर भी अच्छा है। आज प्राइस थोड़ा नीचे आया है, लेकिन इस coin का प्राइस और बाद में और भी ऊपर जाएगा। तो यूएनसी कंडीशन में अभी प्राइस कम है, तो इस coin को आप कलेक्ट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए हमेशा कोई भी coin आप अगर कलेक्ट करते हैं तो हमेशा कोशिश कीजिए अपने कलेक्शन के लिए, आप जब परचेस करते हैं तो कोशिश कीजिए यूएनसी कंडीशन में ही कलेक्ट करना, परचेस करना। अगर जनरल सर्कुलेशन में आपको मिल जाए fine, very fine, extra fine condition में तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप परचेस करते हैं आपके कलेक्शन के लिए, इन्वेस्ट के लिए, फ्यूचर इन्वेस्ट के लिए, आपके जो नेक्स्ट जनरेशन है उनके हाथों में कुछ आप अपने कलेक्शन देकर जाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप ज़रूर यूएनसी कंडीशन के लिए, यूएनसी, यूएनसी कंडीशन में ही आप परचेस करने की, कलेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो को भी आप देखिए। फाइव रुपीज़ के coin के बारे में इस वीडियो में आपको बहुत अच्छा जानकारी मिल जाएगा। और दोस्तों ये जो coin है, जैसा मैंने कहा, ये coin 50 पैसे के ये coin आपको जनरल सर्कुलेशन में इस coin को इशू किया गया था। जनरल सर्कुलेशन में पहले मिलता था, अभी शायद जनरल सर्कुलेशन में मिलना थोड़ा मुश्किल है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, मेरे जो रिलेटिव्स हैं उनसे मैं पूछता रहता हूँ, क्योंकि दोस्तों क्या होता है पुराने ज़माने में जब उस टाइम जब किसी किसी के घर में ऐसे coin ऐसे ही पड़े रहते हैं, किसी बक्से में या फिर कहीं भी ऐसे coin पड़े रहते हैं, तो मैं अपने रिलेटिव से ऐसे पूछता रहता हूँ कि आप अगर उनके पास पुराने जो सिक्के हैं या है या नहीं, ऐसा मैं पूछता रहता हूँ। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत ऐसे coin हैं जैसे जैसे 50 पैसे के ये coin और नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी टू के टू रुपीज़ के नोएडा मिंट का coin, ऐसे बहुत सारे कुछ ऐसे कुछ ऐसे coin हैं, बहुत सारे नहीं, कुछ ऐसे coin हैं जो मेरे रिलेटिव के पास से मिला है। मैं आपको बताऊंगा किसी अगले वीडियो में, आज का ये वीडियो नहीं तो फिर बहुत लंबा हो जाएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, तो कलेक्शन के लिए जैसा मैंने कहा, कलेक्शन के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, जो 25 पैसे का जो सिक्का होता है, गेंदे वाला जो 25 पैसे का सिक्का होता है, अभी भी जो अभी जो coin जनरल सर्कुलेशन में मिलता नहीं है, ऐसा coin आप अपने रिलेटिव से, अपने दोस्त जो होते हैं उनसे आप पूछ सकते हैं, हो सकता है वहाँ से आपको कोई रेयर सिक्का मिल जाए। और रेयर सिक्के के बारे में और कॉमन सिक्के के बारे में, स्केयर सिक्के के बारे में जानने के लिए आप Numispage चैनल का मेरा वीडियो आप देखते रहिए, आपको जानकारी मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट करके आप मुझसे अपना जो एक्सपीरियंस है मुझसे शेयर कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।